Good morning all of you, good morning, good morning. I hope सभी लोगों को मेरी ऑडियो क्लियर होगी। Am I audible to all of you? एक बारी मुझे चैट बॉक्स के अंदर बता दीजिए कि सभी लोगों को मेरी ऑडियो और वीडियो क्लियर है। अगर सबको क्लियर है तो एक बारी मुझे चैट बॉक्स के अंदर बता दीजिए। Good morning, good morning all of you. आज की क्लास हम अपनी स्टार्ट करेंगे। ठीक है, मेरी ऑडियो क्लियर है बिल्कुल। ओके, हम आज की क्लास को अपनी स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आज की क्लास के अंदर हम अपना आईपीसी की रिवीजन क्लास अपनी कंडक्ट करवा रहे हैं, जिसके मैंने सीरीज का नाम रखा हुआ है अपना साधना Judiciary Preparation Series के नाम से। इसके अंदर ही हमारा आईपीसी का फोर्थ लेक्चर है। इस लेक्चर के अंदर हम कवर अप करेंगे फोर्स क्या होता है, क्रिमिनल फोर्स क्या होता है, असॉल्ट क्या होता है, और outrage the modesty of the women क्या होता है, और सेक्सुअल हैरेसमेंट क्या होता है, डिसरोब क्या होता है, और वॉयरिज्म क्या होता है, एंड स्टॉकिंग का अपराध क्या होता है। ये सारी चीजें अगर हमारे दिमाग में क्लियर रहेंगी तो एग्जाम के अंदर जो हमारे क्वेश्चंस आते हैं ना प्रीलिम्स के लिए, तो हम उनको आइडेंटिफाई बहुत आसानी से कर पाएंगे। क्योंकि आप देखोगे ना ये सारी चीजें एक दूसरे से मेल खाती हैं। वो कैसे खाएंगी वो आपको मैं बताऊंगा। अगर आपको ये लेक्चर समझ में आएगा तो आप एक बार इस सेशन को लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना। जो भी लोग मेरे सेशन को अटेंड करेंगे तो मेरी रिक्वेस्ट है आप इस सेशन को लाइक जरूर करना और अपने फ्रेंड्स को अगर शेयर कर सकते हो तो बहुत मेरे लिए थैंकफुल रहूंगा और मेरे लिए बहुत ईजी रहेगा आप लोगों से कनेक्ट कर पाना। तो प्लीज आप इस सेशन को लाइक साथ में शेयर करके जरूर जाइएगा। अब मुद्दे की बात आती है, एक बारी जितने भी सेशन पे लोग हैं तो एक बारी मुझे चैट बॉक्स के अंदर आप बता दीजिए। चलो अब मुद्दे पे आते हैं। सबसे पहली बात हमारे को दिमाग में आती है फोर्स। अब फोर्स को बाद में हम पढ़ेंगे, पहले हम पढ़ते हैं सेक्शन नंबर 354। एक ये लहजा है पढ़ने का, याद रखना, एक ये तरीका है। ये आपके सामने बेरक मैंने खोल के रखा हुआ है, सबको स्क्रीन साफ दिखाई दे रही है? अगर सबको साफ दिखाई दे रही है तो एक बार चैट बॉक्स के अंदर आप लोग मुझे बता दीजिएगा। सबसे पहली बात आती है सेक्शन नंबर 354, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और एक प्रैक्टिकल जीवन के पर्सपेक्टिव भी, भी अगर हम सोचेंगे ना, महिलाओं के ऊपर जो अपराध होते हैं ये बहुत कॉमन सेक्शन है जो इस्तेमाल में आता है, जो जिसपे केसेस दर्ज होते हैं, कोर्ट को डील करना पड़ता है, बहुत ज्यादा केसेस यहाँ पे आते हैं। सबसे पहली बात ये क्या कह रहा है भाई, अगर कोई व्यक्ति असॉल्ट करता है, अगर कोई व्यक्ति क्रिमिनल फोर्स करता है, किसके ऊपर, याद रखना महिला के ऊपर। अगर कोई भी व्यक्ति असॉल्ट करता है, अगर कोई भी व्यक्ति क्रिमिनल फोर्स करता है महिला के ऊपर, आ, किस इंटेंशन के साथ में कि भाई मेरे को जो है ना महिला की मोडेस्टी को आउटरेज करना है, मेरे को जो है महिला की मोडेस्टी को आउटरेज करना है, यानी कि मेरे को महिला की जो इज्जत है उसको लज्जा को भंग करना है। तो ऐसे केस में जो सेक्शन लगेगा वो क्या लगेगा, सेक्शन 354। इससे एक बात हमारे को सीखने को मिलती है कि हमेशा और हमेशा यहां पर जो विक्टिम होगी वो कौन होगी, महिला होगी, और यहां पे जो एक्यूज्ड होगा वो महिला भी हो सकती है, ठीक है, वो महिला भी हो सकती है और एक आदमी भी हो सकता है।
तो ये हमेशा याद रखिएगा, सेक्शन 354 में हमेशा विक्टिम कौन होता है? महिला होती है, और एक्यूज्ड कोई भी हो सकता है, लड़का हो या लड़की हो। किसी लड़की ने किसी लड़की की लज्जा भंग करी है तो भी थ्री फिफ्टी फोर का चार्ज बनेगा। किसी आदमी ने किसी औरत की लज्जा भंग करी है तो भी सेक्शन 354 का चार्ज बनेगा। एक बात हमारे को दिमाग में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज भी क्लियर हो जाती है। सबको ये पॉइंट क्लियर हो गया? चलिए, तो यहाँ पे अब एक क्वेश्चन आता है आगे पढ़ने से पहले, इसको हमने अभी नहीं पढ़ेंगे, ये सेक्शन 354 का भी हम नहीं पढ़ेंगे, इसकी मेरे को हेडिंग पढ़वानी थी केवल। तो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई मैं सेक्शन 354 को तो जब ही समझ पाऊंगा ना जब मुझे क्रिमिनल फोर्स के बारे में पता होगा कि क्या होता है, जब मुझे असॉल्ट के बारे में पता होगा क्या होता है। अब अगर मुझे क्रिमिनल फोर्स के बारे में ही नहीं पता, असॉल्ट के बारे में ही नहीं पता, तो सेक्शन 354 पढ़ने का मेरा फायदा क्या हुआ? हाँ है ना, कॉमन, कॉमन बात है ये, ठीक है। अब इस केस के अंदर हम सेक्शन नंबर 349 के ऊपर आ जाते हैं। सेक्शन नंबर 349 से हमारा फोर्स की कहानी शुरू हो जाती है। जल्दी जल्दी रिवाइज करेंगे, जल्दी जल्दी, ना हमारे को ज्यादा टाइम लेना है ना ही देना है, अ, मुद्दे की बात पढ़नी है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे को दिमाग में चीजें याद रखनी है जो हमारे को एक अच्छा लॉयर बनने में, एक अच्छा एडवोकेट बनने में, एक अच्छा जज बनने में बहुत आसानी हो जाएगी। ये चीजें याद रखनी होती है। सबसे पहली बात, हमारे को, अ, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, जो ये टर्म है फोर्स, ये कहां पे डिफाइन है? एक दिमाग में क्लैरिटी के साथ में सेक्शन नंबर 349 के अंदर हमारे को एक फोर्स नाम के शब्द को डिफाइन करा हुआ है। इसके अंदर इसका मतलब क्या होता है? अगर मैं आपसे बोलूं कि मैं आप एक रास्ते से जा रहे हो और रास्ते से जा रहे हो, मैं आपके बीच में ऐसे खड़ा हो गया, तो आपका जो ये रास्ते से चलना है, जो आप जिस स्पीड के साथ में, जिस एनर्जी के साथ में आप चल रहे होंगे, तो आपकी एनर्जी कम हो जाएगी, आप एकदम शॉक हो जाओगे, अरे मेरे सामने कौन आ गया। तो आपकी जो स्पीड है चलने की वो रुक जाएगी। आपके दिमाग में जो इंटेंशन थी कि यार मेरे को सीधे रास्ते से जाना है, तो आप अपना रास्ता आप घुमाओगे, आप रास्ता घुमा के या मेरे को पार करके मेरे को मेरे साइड से निकलोगे, यानी कि आपका जो मोशन है, मोशन मतलब आपकी एनर्जी है, वो, वो कहीं ना कहीं रुकी है, रोका गया है आपकी एनर्जी को, और आपकी जो रास्ता था, आपका जो मोशन था, उसको रोका गया है। ये फोर्स है अपने आप में, दैट्स इट। ये हमारा फोर्स है सेक्शन 349 के तहत। बताओ, अगर आप अपना आ, कुछ अपना हाथ हिला रहे हो, अगर हाथ हिलाते हुए मैंने आपका हाथ रोक दिया, आपका हाथ पकड़ लिया, तो आपका जो मैंने हाथ हिलाना, ऐसे आप हाथ हिला रहे थे, तो मैंने आपके हाथ हिलाने में आपकी जो एनर्जी लग रही थी उसको रोका गया है, आपका जो ये मोशन चल रहा था उसको रोका गया है, फोर्स है ये। यही बात हमारे को लिखी हुई है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी के मोशन को सीज करता है, सीज मतलब रोकता है, किसी के मोशन को चेंज करता है, किसी भी सब्सटेंस की मदद लेके मोशन के अंदर चेंज लाता है कि आप रास्ते से जा रहे थे, मैंने पानी फेंक दिया, अब आप पानी के ऊपर से तो जाओगे नहीं, आप पानी के साइड से निकल के जाओगे, तो मैंने सब्सटेंस की मदद लेके आपके मोशन में चेंज लाया हूं, बिल्कुल लाया हूं, तो क्या ये फोर्स होगा? बिल्कुल होगा। ठीक है, इतनी सी बात है।
तो सीज करा जाता है कोई भी मोशन के अंदर कोई भी सब्सटेंस की मदद से आपके पार्ट, बॉडी पार्ट के ऊपर, आपके बॉडी पार्ट के कांटेक्ट में कोई चीज आती है कि जैसे कि आप आ, अपना रास्ते से जा रहे थे, मैंने ऊपर से कूड़ा फेंक दिया, तो आपके बॉडी के ऊपर अपना कूड़ा गिरेगा तो आपको लगेगा यार मेरी बॉडी में कोई चीज कांटेक्ट में आई है, आपका मोशन चेंज होगा, बॉडी की एनर्जी चेंज होगी, बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमारा फोर्स हो गया। तो यही बात हमारे को लिखी हुई है कि अगर बंदे का मोशन चेंज करा जाता है, कॉज करा जाता है, सीज करा जाता है, ठीक है, तो ऐसे केस में हम इसको क्या बोलते हैं, फोर्स बोलते हैं। अब दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है कि सर एक बात बताओ, आपने तो मेरा रास्ता रोक दिया, तो अब आपके ऊपर मैं सजा, आपके ऊपर मैं चार्ज लगा सकता हूं? मैं आपको बोलूंगा आप मेरे ऊपर चार्ज नहीं लगा सकते। क्यों? आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन यही बन के आता है कि क्या आ, सामने वाले बंदे की फोर्स को कॉज करना, सामने वाले बंदे की मोशन को सीज करना, चेंज करना अपने आप में इंडिपेंडेंट अपराध है, यानी सेक्शन 349 अपने आप में एक इंडिपेंडेंट अपराध है। इसका आंसर होगा नो, फोर्स अपने आप में इंडिपेंडेंट अपराध नहीं है। यह दिमाग में क्लैरिटी हमेशा रखिएगा कि अगर कोई व्यक्ति सेक्शन 349 का अपराध करता है, या अपराध तो नहीं बोलेंगे क्योंकि अपराध ही नहीं है ये, सेक्शन 349 का मेरा फोर्स में चेंज करता है, तो क्या 349 के की सजा मुझे कहीं दिलाने के लिए कोई प्रावधान है, कोई प्रोविजन है? The answer is no. तो एक हमेशा याद रखिएगा, only and only force is not an independent offence under the IPC. बात खत्म हो जाती है। चलिए, लेकिन ये फोर्स फिर हम क्यों पढ़ रहे हैं भाई? ये अगर फोर्स हमें पता ही नहीं होगा ना, तो हम जो है सेक्शन 350 अपना पढ़ नहीं पाएंगे, हम जो है अपना सेक्शन नंबर 350 पढ़ नहीं पाएंगे, क्योंकि यहां पे 350 हमारा क्या बात करता है, क्रिमिनल फोर्स। मुद्दे की बात अब यहां से आ गई कि अगर 350 के अंदर लिखा, अब क्रिमिनल वाला फोर्स क्या होता है, तो अगर मेरे को फोर्स का मतलब नहीं पता होगा तो मैं 350 के अंदर क्रिमिनल फोर्स नहीं पढ़ पाऊंगा। इसीलिए क्रिमिनल फोर्स को पढ़ने के लिए सबसे पहले हमारे को क्या पढ़ना पड़ता है, फोर्स पढ़ना पड़ता है। दिमाग में क्लैरिटी आ गई। तो इससे मेरे को समझ में आया 349 के अंदर जो फोर्स बता रखा है, फोर्स का मतलब होता है कि कोई भी मोशन को चेंज करना, मोशन को सीज करना और चेंज करना मोशन के अंदर कोई भी सब्सटेंस की मदद से, कोई भी सब्सटेंस किसी के बॉडी पार्ट के कांटेक्ट में लाने से उसका अगर मोशन चेंज करते हैं, सीज करते हैं, चेंज करते हैं, तो ये सारी कहानी हमारी फोर्स की होती है। बट फोर्स तो पनिशेबल है ही नहीं, तो पनिशेबल क्या है हमारा, क्रिमिनल फोर्स। तो सेक्शन 350 का अगर कोई अपराध करेगा तो वो पनिशेबल होगा। तो क्रिमिनल फोर्स क्या होता है, हमेशा याद रखना, क्रिमिनल फोर्स कोई भी कर सकता है, हाँ, भले ही वो लड़का हो, भले ही वो लड़की हो, कोई भी अपना क्रिमिनल फोर्स का चार्ज मतलब अपराध कर सकता है। तो इससे हमें क्या सीखने को मिला कि अगर कोई भी व्यक्ति जानबूझ के, जानबूझ के, इससे एक चीज मैं आपको सिखाना चाहूंगा, एक मिनट का टाइम दियो मेरे को, एक चीज मैं आपको सिखा दूं, हमेशा याद रखना एक चीज कभी जीवन में मत भूलना, एलिमेंट ऑफ क्राइम क्या होते हैं? अभी अभी मेरे को चैट बॉक्स के अंदर आप लोग बताइए, what is the element of crime? Element of crime क्या होते हैं?
जल्दी जल्दी बताओ चैट बॉक्स के अंदर। मेरे को आलसी लोग बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे आलसी लोग बिल्कुल पसंद नहीं है। एलिमेंट ऑफ क्राइम क्या होता है अभी के अभी मुझे बताओ। मैं ये बोल सकता हूं एक्टस रियस प्लस मेंस रिया, यही होता है हमारा element of crime. Actus reus plus mens rea is equal to criminal for, actus reus plus mens rea is equal to element of crime. हाँ है ना? तो कोई भी चीज को अपराध बनाने के लिए मेरे को, कोई भी चीज को अपराध बनाने के लिए मेरे पास एक्टस रियस होना जरूरी है, मेरे पास मेंस रिया होना जरूरी है। अगर एक्टस रियस है, मेंस रिया नहीं है तो अपराध बनेगा ही नहीं। अगर मेंस रिया है, एक्टस रियस नहीं है तो भी अपराध नहीं बनेगा। कुछ एक्सेप्शन केस होते हैं जहां पे केवल मेंस रिया या एक्टस रियस के बेसिस पे भी आपको उठा लिया जाएगा। जैसे कि अगर आपका किडनैपिंग का अपराध है तो आपने केवल एक्टस रियस किया है तो आपको उठा लिया जाएगा पुलिस के द्वारा, आपके ऊपर चार्ज लग जाएगा। कुछ एक्सेप्शन होती है, कुछ एक्सेप्शन होती है, वो बात की बात है, वो अलग टॉपिक में हम पढ़ेंगे। अभी हमारा टॉपिक है force, criminal force, assault, outrage, ये सारे टॉपिक्स हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। तो इससे मुझे क्या समझ में आया कि एक्टस रियस तो अभी हमने पढ़ा, क्या अगर कोई जानबूझ के फोर्स करता है, फोर्स अपने आप में क्या है, एक्टस रियस ही तो है, हरकत करना। एक्टस रियस का मतलब क्या होता है, हरकत करना, कोई एक्ट करना, कोई आपके द्वारा कुछ करा गया हो तो वही तो एक्टस रियस होगा। मेंस रिया क्या है, सोच के साथ में, जैसे कि intention, knowledge, reason to believe कि मेरे मन में ऐसे इंटेंशन है कि यार इसको मैं आगे से रास्ते से जाने नहीं दूंगा, मेरे पास, मेरे मन में इंटेंशन है कि ये जो किताब पढ़ रहा है किताब छीन लूंगा, मेरे पास इंटेंशन है इसके ऊपर गुब्बारा फेंक दूंगा पानी का, होली पे गुब्बारे फेंकते हैं, अपने आप में क्या है ये क्रिमिनल फोर्स का अपराध है कि अगर कोई व्यक्ति रास्ते से जा रहा है, ऊपर से आप उसको गुब्बारा फेंकते हो इंटेंशन के साथ में कि इसको मैं भिगाऊंगा, भिगाऊंगा, परेशान करूंगा, तो इसका मतलब क्या है, आपने क्या करा, क्रिमिनल फोर्स करा। तो वो बताऊंगा अभी कैसे। तो आपको क्लियर हो गया कि अगर एक्टस रियस होगा और मेंस रिया होगा, ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, अपराध बनाते हैं। अब आ जाओ अपने बेरक की तरफ। अब इसके अंदर हमने क्या पढ़ा, बेरक के अंदर, इसके अंदर हमने बेरक के अंदर क्या पढ़ा कि अगर कोई भी व्यक्ति जानबूझ के इंटेंशन के साथ क्या करता है, फोर्स का इस्तेमाल करता है, यहां पे वर्ड आ गया फोर्स। तो अगर मैं 349 नहीं पढ़ता तो क्या मुझे फोर्स का मतलब क्रिमिनल फोर्स में पढ़ पाता? नहीं पढ़ पाता यार। अगर मेरे को ये फोर्स का मतलब मेरे को पता ही नहीं लगता, फोर्स का मतलब तो मेरी नजर में हम बचपन से क्या, क्या सीखते आ रहे हैं, धक्का देना, किसी को खींच देना, ये भी तो फोर्स ही है। बट अगर लीगल टर्मिनोलॉजीज की बात करें तो लीगल टर्मिनोलॉजीज में एग्जामिनर हमारे को मेंस के अंदर ये चीज नहीं पूछेगा भैया धक्का लगाना फोर्स होता है क्या, किसी को पुश करना फोर्स होता है क्या। आपको लीगल टर्मिनोलॉजीज में बेरक में जो बात लिखी हुई है, change in the motion, cease in the motion, ठीक है, और कोई भी आप सब्सटेंस का इस्तेमाल करके मोशन को चेंज करते हो, स्टॉप करते हो, ये सारी चीजें हमारी किसमें आती हैं? ये हमारी सारी चीजें आती हैं फोर्स के अंदर। आपको ऐसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। यहां तक हमारी कहानी समझ में आ गई, ठीक है। अब यहां पे मुद्दे की बात है कि अगर कोई भी व्यक्ति जानबूझ के फोर्स का इस्तेमाल करता है किसी भी व्यक्ति के ऊपर, किसी भी व्यक्ति के ऊपर, और विदाउट उस बंदे की कंसेंट के बगैर, मेरी कंसेंट नहीं है यार तुम मेरे पे पानी डालो, ठीक है, मैं अपना चुपचाप खड़ा हुआ हूं, तुमने आए मेरे ऊपर पानी डाल दिया, क्या मैंने अपनी कंसेंट दी थी क्या कि तुम लोग मेरे ऊपर पानी डाल दो? नहीं दी थी, तो तुमने मेरे को परेशान करा। तो यहां पे वर्ड एक और इस्तेमाल में आता है कंसेंट। कोई बच्चा मुझे बता सकता है कंसेंट नाम की चीज हमारे को आईपीसी के अंदर कहां पे डिफाइन है? कोई भी बच्चा ये बता सकता है कि कंसेंट नाम की चीज आईपीसी के अंदर हमारे को कहां पे डिफाइन है? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी, ना तो आपके पास टाइम है जब मेरे पास टाइम है, और जल्दी जल्दी रिवाइज करना है। सबसे पहली बात, कंसेंट हमारे को टर्म डिफाइन है सेक्शन नंबर 90 के अंदर। सेक्शन नंबर 90 हमारे को क्या कहता है कि अगर कोई भी व्यक्ति से आपने कंसेंट ली है, उसको पागल बना के, उसके साथ धोखाधड़ी करके, और 12 साल से कम उम्र का कोई भी बच्चे से तुमने कंसेंट ली है, तो वो consent as per section 90 free consent नहीं मानी जाएगी। फ्री कंसेंट कब मानी जाएगी? जब आपने मिसकंसेप्शन ना करा हो, जब आपने फ्रॉड करके कंसेंट ना ली हो, या, या फिर तुमने किसी 12 साल के कम उम्र के बंदे से कंसेंट ना ली हो, तो वो तुम्हारी कंसेंट अपने आप में फ्री कंसेंट, बढ़िया वाली कंसेंट मानी जाएगी। इतनी बात क्लियर है सभी लोगों को? इतनी बात क्लियर हो गई? चलिए, तो यहां पे मेरे को एक बात समझ में आ गई कि अगर कोई भी व्यक्ति जानबूझ के फोर्स का इस्तेमाल करके बिना उसकी कंसेंट का बगैर, बिना उसकी कंसेंट के बगैर क्या करता है, कोई ना कोई अपराध करता है, या उसके मन में सोच ये बनी हुई है, या उसके पास में नॉलेज है ये चीज की, या उसके पास नॉलेज है, या फिर उसके पास इंटेंशन है कि भाई मेरा ऐसा फोर्स का इस्तेमाल करने से ना सामने वाले बंदे को क्या हो जाएगा, इंजरी हो जाएगी, या वो डर जाएगा, या वो परेशान हो जाएगा, एनॉय हो जाएगा, तो आपका सेक्शन 350 क्रिमिनल फोर्स का अपराध कंप्लीट हो चुका है। बात खत्म, बात खत्म। तो इससे हमें क्या सीखने को मिला, अगर कोई भी व्यक्ति जानबूझ के किसी भी व्यक्ति के ऊपर फोर्स का इस्तेमाल करता है बिना उस व्यक्ति की कंसेंट के बगैर, आ, क्या मन में उसने इंटेंशन पाल रखी है, आ, मेरे को कोई अपराध करना है, या फिर क्या उसके मन में इंटेंशन है या नॉलेज है कि भाई मेरा ऐसे फोर्स का इस्तेमाल करने से सामने वाले बंदा इंजर, उसको इंजरी हो सकती है, डर पहुंच सकता है, एनॉयंस हो सकता है, तो मेरा क्रिमिनल फोर्स का अपराध खत्म। ठीक है, एक छोटा सा पॉइंट और है, ये इंजरी नाम की चीज क्या होती है? ये इंजरी हमारे को कहीं पे डिफाइन है क्या आईपीसी के अंदर? इंजरी मुझे आईपीसी के अंदर कहीं पे डिफाइन है क्या? कोई मुझे बता सकता है कौन से सेक्शन में है? अगर मैं बोलूं सेक्शन नंबर 44 में इंजरी वर्ड मेरे को डिफाइन करा हुआ है। ये बाहर को क्या बताता है इंजरी 44 के अंदर कि अगर आप कोई भी व्यक्ति को हार्म पहुंचाते हो, हार्म, हार्म कहां पे? उसके बॉडी में, उसके माइंड में, उसके रेप्यूटेशन में, उसकी प्रॉपर्टी में, ठीक है, तो ऐसे केस में आपने उसको क्या कर दिया, इंजरी कॉज कर दिया। यानी कि आप अगर किसी व्यक्ति के इंटेंशन के साथ में फोर्स का इस्तेमाल करते हुए बिना उसकी कंसेंट के बगैर उसकी प्रॉपर्टी में, उसकी माइंड में, उसकी बॉडी में, उसकी रेपुटेशन को नुकसान पहुंचाते हो, तो आपने क्रिमिनल फोर्स का अपराध कर दिया, खत्म खत्म। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। चलो हम थोड़ा सा और आगे चलते हैं। किसी को कोई कंफ्यूजन? इजी तरीके से याद हो गया फोर्स क्या होता है, क्रिमिनल फोर्स क्या होता है, सबको याद हो गया? कोई बच्चा ऐसा हमारी क्लास में जिसको समझ में ना आया हो तो प्लीज चैट बॉक्स के अंदर बताते रहो भाई, अपना अपना आ, आपको एक्नॉलेजमेंट मुझे देना पड़ेगा कि सर मुझे समझ में आ गया, बाकी दुनिया को आया हो या ना आया हो मेरे को क्लियर है। ठीक है, चलो अब इसके अंदर ये इलस्ट्रेशन आप पढ़ोगे, सारे क्वेश्चन आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएंगे। जिस तरीके से मैंने आपको बताया बस वो चीजें याद रखना, जो मेंस रिया बताई है, जो एक्टस रियस बताया, बस वो चीज याद रखोगे, एग्जाम के अंदर सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे, ये मेरी गारंटी है। अब एक छोटा सा पॉइंट और समझ लो, असॉल्ट, क्योंकि यहां पे अगर मैं बात करूं सेक्शन 354 अगर मैंने आपको हेडिंग पढ़ाई थी, वहां पे क्या वर्ड यूज करा हुआ था कि अगर किसी व्यक्ति ने क्रिमिनल फोर्स करा हो या असॉल्ट करा हो, तो दोनों शब्द एक साथ यूज करे हुए थे। तो अगर हमने क्रिमिनल फोर्स पढ़ लिया तो यार मेरे को असॉल्ट भी तो पढ़ना पड़ेगा साथ में, तभी तो मैं हाई लेवल पे जा पाऊंगा, तभी तो मैं सेक्शन 354 पढ़ पाऊंगा। सीधी सी बात है या नहीं है? बिल्कुल है। ठीक है, सीधी सी बात है जो बिल्कुल मेरे को ये समझ में आ रही है। अब असॉल्ट क्या होता है? असॉल्ट हमारा सेक्शन नंबर 351 के अंदर डिफाइन करा हुआ है। आधे से ज्यादा बच्चे ये क्वेश्चन में गलती करके आते हैं कि उनको क्रिमिनल फोर्स के बारे में, सॉरी, उनको यही नहीं पता होता कि असॉल्ट नाम का जो अपराध है वो डिफाइन क्या करा हुआ है। आधे से ज्यादा लोग गलती करके आते हैं। तो याद कर लो 351 के अंदर असॉल्ट नाम का अपराध हमारे को डिफाइन करा हुआ है। ये चीज याद रखनी है हमेशा जीवन में। ठीक है, चलिए अब असॉल्ट क्या होता है? असॉल्ट मतलब वही, अगर कोई भी व्यक्ति, भले वो लड़का हो भले ही वो लड़की हो, हुएवर लिखा है ना, हुएवर मतलब कोई भी, लड़का हो लड़की हो ट्रांसजेंडर हो कोई भी हो, ठीक है, अगर कोई भी व्यक्ति गेस्चर बनाता है, गेस्चर मतलब क्या होता है? गेस्चर मतलब इशारेबाजी करना या फिर घूसे का हाथ बना के तुम्हारे को दिखाना या हाथ में डंडा लेके तुम्हारे को डराना कि तुम्हें ऐसा फील हो यार ये तो मेरे को डंडा मार ही देगा, यार ये तो मेरे पर क्रिमिनल फोर्स का अपराध कर ही देगा। तुम्हारे मन में ऐसी आशंका पैदा करना, तुम्हारे मन में ऐसा डर पैदा करना मेरे द्वारा कि मैं तुम्हारे को तुम्हारे ऊपर अपरा, अपराध कर ही दूंगा या मैं तुम्हारे ऊपर क्रिमिनल फोर्स का अपराध कर ही दूंगा, मैं तुम्हारे को ऐसा डरा रहा हूं, धमकी दे रहा हूं। धमकी देना मतलब आ, हाथों से डंडे का इस्तेमाल करके या फिर कुछ भी कुछ भी एक्शन करके, वो अपने आप में क्या होता है, असॉल्ट होता है। ठीक है, यहां पे लिखा हुआ है अगर कोई भी व्यक्ति गेस्चर का इस्तेमाल करता है या प्रिपरेशन करता है कि जैसे कि मैं, मेरे हाथ में मेरा डॉगी है, मेरा, मेरे साथ में मेरे अपने डॉगी को मैं अपने साथ लेके जा रहा हूँ, ठीक है, मेरे को तुम दिख गए और तुम मेरे हो दुश्मन, ठीक है, मेरे हाथ में मेरा डॉगी है जो पट्टा पहन के मैं उसको घुमा रहा हूँ, मेरे सामने तुम खड़े हो, मेरे को गुस्सा आया तुम्हारे पर, मैंने क्या करा, अपने डॉगी का जो पट्टा है ना वो ढीला करने लग गया, वो ढीला करने लग गया। अब ढीला करने में तुम्हारे में, तुम्हारे मन में क्या आएगा, डर पैदा होगा, यार ये तो अपना डॉगी जो है अपना पट्टा खोल रहा है, अनलूज कर रहा है, यानी कि अगर अनलूज करके पूरा खोल दिया तो डॉगी आएगा और आपको काट लेगा, हाँ है ना, तो आपके मन में डर पैदा होगा। तो मैंने क्या करी, अगर मैं प्रिपरेशन भी करता हूं, अगर मैं प्रिपरेशन भी करता हूं, आपको क्या आपको क्या पहुंचाने के लिए आशंका, आपको क्या पहुंचाने के लिए डर, किस चीज का डर, क्रिमिनल फोर्स आपके ऊपर, मेरे मैं जो है आपके ऊपर क्रिमिनल फोर्स करने वाला हूं, तो भी अपना क्या माना जाएगा, ये असॉल्ट माना जाएगा, ठीक है। कि अगर आ, अगर कोई भी व्यक्ति कोई भी गेस्चर का इस्तेमाल करके कोई भी प्रिपरेशन करता है क्या करने के लिए, और मेरे पास में इंटेंशन होती है या मेरे पास में नॉलेज होती है कि मेरे ऐसे गेस्चर करने से, मेरे ऐसे जो है प्रिपरेशन करने से आपको क्या होगा, कॉज होगा, कॉज होगा, एप्रीहेंड होगा। एप्रीहेंड मतलब मन में डर, आशंका आएगी किस चीज की, कि भाई ये जो गेस्चर, ये जो प्रिपरेशन मेरे द्वारा करी जा रही है, यार ये तो क्रिमिनल फोर्स कभी भी यूज कर सकते हो, क्रिमिनल फोर्स तो कभी भी यूज कर सकते हो, ठीक है, क्रिमिनल फोर्स तो कभी भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे केस में इसको हम क्या बोलेंगे, असॉल्ट बोलेंगे। ऐसे केस में हम इसे क्या बोलेंगे, असॉल्ट बोलेंगे। यहां तक की कहानी आपको समझ में आ गई? यहां तक की कहानी आप लोगों को समझ में आ गई है या नहीं आ गई है? तो मैंने अभी तक क्या पढ़ाया असॉल्ट के अंदर कि अगर कोई भी व्यक्ति गेस्चर का इस्तेमाल करके या प्रिपरेशन का इस्तेमाल करता है सामने वाले व्यक्ति को डर पहुंचाने के लिए, सामने वाले व्यक्ति को एप्रीहेंड कर एप्रीहेंड करने के लिए या कॉज करने के लिए, आ, किस चीज के लिए कि यार इसके प्रिपरेशन करने से, इसके गेस्चर से आपको मन में डर आता है, आपके मन में एप्रीहेंड आता है कि क्रिमिनल फोर्स मेरे ऊपर हो जाएगा, असॉल्ट का अपराध हो गया, खत्म, सेक्शन 351 खत्म। एक बात हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना, मैं आपको एब्यूजिव लैंग्वेज यूज कर रहा हूं, क्या ये असॉल्ट है? मैं आपको उल्टा सीधा बोल रहा हूं, मैं शब्दों का इस्तेमाल करके आपको उल्टा सीधा बोल रहा हूं, क्या ये असॉल्ट माना जाएगा? द आंसर इज नहीं माना जाएगा। ये लिखा हुआ कि अपने आप में शब्दों का इस्तेमाल करके आप असॉल्ट कभी नहीं कर सकते हो, अपने आप में शब्दों का इस्तेमाल करके आप असॉल्ट कभी नहीं कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कोई शब्द ऐसे हैं, कोई शब्द ऐसे हैं जिसकी वजह से आ, कोई शब्द अगर ऐसे हैं जिसकी वजह से आपको जो है गेस्चर या प्रिपरेशन करनी पड़ रही है, गेस्चर या प्रिपरेशन आपका आ, पैदा हो रहा है, जिससे कि सामने वाले बंदे को लगता है यार मेरे ऊपर क्रिमिनल फोर्स होने वाला है। जैसे कि मैं बोल रहा हूं, मैं आपको उल्टा सीधा बोल के कि ज्यादा बनोगे तुम, ज्यादा बनोगे हैं, तुम्हारे को भी मैं डंडा लेके आ रहा हूं, अभी बताता हूं मैं तुम्हारे को, अभी बताता हूं, और डंडा लेके आ गया मैं। ऐसे कि इसके अंदर आपके मन में आशंका आ गई या नहीं आ गई कि यार हाँ मेरे तो डंडा मार ही देंगे ये, तो ऐसे केस में असॉल्ट का अपराध मेरे द्वारा कर दिया गया, लेकिन मैं खड़ा हुआ हूं केवल चुपचाप और आपको मैं उल्टा सीधा बोल रहा हूं, तो क्या मेरे केवल शब्दों का इस्तेमाल करके असॉल्ट होगा? नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा जी, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। अब मुद्दे वाली बात एक और, सर अभी आपने हमारे को क्रिमिनल फोर्स पढ़ाया, सर अभी आपने हमारे को असॉल्ट पढ़ाया, बट सर यहाँ पे तो पनिशमेंट बता ही नहीं रखी यार, सर यहाँ पे पनिशमेंट तो बता ही नहीं रखी। तो एक बात बताओ सर, क्रिमिनल फोर्स के आपने कहा था फोर्स अपने आप में अपराध नहीं है, क्रिमिनल फोर्स है हाँ, असॉल्ट है हाँ, बट सर कहां पे होगी इसकी पनिशमेंट? इसकी पनिशमेंट हमारी सेक्शन नंबर 352 में मिलेगी। हमेशा याद रखना कि अगर आप असॉल्ट करो, अगर आप या फिर क्रिमिनल फोर्स करो, यहां पे लिखा है पनिशमेंट फॉर असॉल्ट या फिर क्रिमिनल फोर्स, ठीक है, otherwise than a grave and sudden grave grave provocation. इसका मतलब है कि भैया अगर तुम मेरे को उकसा रहे हो, तुम मेरे को उल्टी सीधी बातें बोल रहे हो, तो मैं तो उकसूंगा ना यार, मैं तो डंडा मारूंगा ही फिर तुम्हें। जब तुम मेरे को उल्टी सीधी बातें बोलते हो और मैं चुपचाप खड़ा रहा हूं, तो जब तुम मुझे उल्टी सीधी बातें बोलोगे तो मैं भी तो तुम्हें उल्टी सीधी बातें बोलूंगा, तुम बोलोगे मैं भी बोलूंगा, फिर आपस में हाथ लड़ाई झगड़ा होगा, इतनी सी बात है। तो ऐसे केस में नहीं होना चाहिए। इसके अलावा कि मैं तुम चुपचाप तुम लोग चुपचाप खड़े हुए हो, मैं आया तुम्हारे को क्रिमिनल फोर्स तुम्हारे ऊपर करके चला गया या असॉल्ट करके चला गया, तो इस केस में मैं लाइबल हूंगा। इस केस में सेक्शन 352 के तहत मेरे पर पनिशमेंट मिलेगी, मुझे कितनी मिलेगी? एक तीन महीने की सजा मिलेगी, या फाइन लगाया जाएगा मेरे पर पांच सौ रुपए का, या दोनों। तो इससे मुझे क्या सीखने को मिला? 350 के अंदर क्रिमिनल फोर्स, 351 के अंदर असॉल्ट, पनिशमेंट 352 में तीन साल और फाइन पांच सौ रुपए का, या बोथ। सबको याद हो गया? कोई कंफ्यूजन हो तो मुझे बता दो। अब मेरे अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ गया है कि मेरे को फोर्स भी समझ में आ गया, मुझे क्रिमिनल फोर्स भी समझ में आ गया, मुझे असॉल्ट भी समझ में आ गया, मेरे को सारी कहानी समझ में आ गई है। अब मैं इतना अपने आप को कॉन्फिडेंट मान चुका हूं कि मैं अब क्या कर सकता हूं, मैं अब क्या कर सकता हूं, मैं अपना अब 354 का अपराध पढ़ सकता हूं। तो आ जाओ फिर इसी बात पे, इसी बात पे मुद्दे पे आ जाओ। अब बात आती है सेक्शन नंबर 354। ठीक है, एक छोटा सा पॉइंट और है यहाँ पे ना, अगर भाई देखो आप यार असॉल्ट और क्रिमिनल फोर्स करते हो ना किसी पब्लिक सर्वेंट के ऊपर, ठीक है, यार पुलिस वाला आया, पुलिस वाला अपना ऑफिशियल ड्यूटी कर रहा है, तुम उसके सामने खड़े हो गए, तुम उसको डंडा दिखा रहे हो, ठीक है, या तुम उसको धक्का दे रहे हो, या तुम उसके ऊपर पानी डाल रहे हो, या उसको, या फिर तुम उसका रास्ता क्रॉस करने से रोक रहे हो, पब्लिक सर्वेंट यानी कि पुलिस वाला या कोई भी पब्लिक सर्वेंट, तो ऐसे केस में तुम्हें लगता है कि तुमने अच्छा काम किया है? नहीं। तो एज पर सेक्शन 353 के ऊपर आपका चार्ज लगेगा। कितनी सजा है यहाँ पे? यहाँ पे सजा है दो सालों की और फाइन और बोथ। हे राम, 352 में तो तीन महीने थी और 353 के अंदर तो सीधा दो साल कर दिया, क्योंकि पब्लिक सर्वेंट भी तो है ना, तुम उसको अपनी ऑफिशियल ड्यूटी काम करने से रोक रहे हो तो वो गलत काम है। ठीक है, क्लियर हो गया? ये छोटा सा पॉइंट तो याद कर लेना। अब बात आती है असॉल्ट, क्रिमिनल फोर्स का इस्तेमाल करा जा रहा है, असॉल्ट क्रिमिनल फोर्स का इस्तेमाल करा जा रहा है क्या क्या करने के लिए? किसी महिला के ऊपर। और महिला के ऊपर जो असॉल्ट या क्रिमिनल फोर्स करा जा रहा है, महिला को क्या आशंका है कि यार मेरी आउटरेज ऑफ मोडेस्टी, मेरी लज्जा भंग हो सकती है। जैसे कि कुछ भी हो सकता है, देखो अगर मैं बोलूं कुछ भी हो सकता है, आप इतने सेंसिबल हो इस चीज को पहचानने के लिए कि आ, किसी लड़की की आ, मतलब आप गलत तरीके से टच भी करते हो आ, किसी लड़की को, क्योंकि टच से पता लग जाता है कि भाई लड़के के द्वारा या किसी लड़की के द्वारा या किसी भी अन्य व्यक्ति के द्वारा लड़की को अगर टच करा जा रहा है तो वो टच अपना गुड टच है या बैड टच है, क्लियर होता है ये, इसमें कोई इफ कोई बट नहीं होता, नो इफ नो बट, वो एकदम क्लियर होता है, हाँ है ना। तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। पहली बात हमारी आती है असॉल्ट के बारे में। असॉल्ट मैंने पढ़ लिया, कहाँ डिफाइन असॉल्ट मुझे बताओ, अभी लोग चैट बॉक्स के अंदर मुझे बताओ असॉल्ट मेरे को कहाँ डिफाइन करा हुआ है। Where the term assault has been defined under the IPC, please tell me all of you. सभी लोगों के चैट बॉक्स ऑन होने चाहिए और जो जो लाइव सेशन में अटेंड करते हैं ना, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप लाइव सेशन को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों को शेयर कर दोगे तो मैं आप लोगों के लिए बहुत थैंकफुल रहूंगा, क्योंकि ये मेरा नया चैनल है, इस वजह से आपसे कनेक्ट हो पाना मेरी जिम्मेदारी है। यूट्यूब के ऊपर आपको पता है अलग अलग चीजें लोग अलग अलग कुछ भी पढ़ाते हैं, कुछ भी कैसे करते हैं, ठीक है, बट मैं आपको सेंसिबल तरीके से एक एक चीज लॉजिक वाइज मैं आपको करा के भेजूंगा, ये मेरा दावा है, याद रखना, ठीक है। और आपके सामने ही है सब कुछ बेरेक्ट आपके सामने ओपन अप करा हुआ है। अब आ, मुद्दे की बात आती है, असॉल्ट मेरे को 351, क्रिमिनल फोर्स 350, और यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, हमेशा और हमेशा विक्टिम कौन होगी, वो महिला होगी। एक्यूज है वो महिला या आदमी कोई भी हो सकता है, मेल या फीमेल, जो एक्यूज है वो कोई भी हो सकता है, लेकिन विक्टिम जो होगी, जिसके ऊपर अपराध हुआ है, जो दुखी है, वो कौन होगी, हमेशा लड़की होगी, महिला होगी। क्लियर है? किस चीज के लिए? सेक्शन नंबर 354 के लिए। क्रिमिनल फोर्स में नहीं है, क्रिमिनल फोर्स तो भाई तुम किसी आदमी पे कर दो, एक लड़की आई पानी डाल गई, एक लड़की आई डंडा दिखा रही है, ऑब्वियस सी बात है लड़की के ऊपर चार्ज लगेगा थ्री फिफ्टी टू का, खत्म बात। लेकिन अगर 354 की बात है, लज्जा कानून की नजर में लज्जा भंग केवल एक लड़की की हो सकती है, लड़के की नहीं हो सकती भाई, अब कुछ नहीं कर सकते, जो है वो आपके सामने है, ठीक है।
जो है वो आपके सामने है। लज्जा भंग केवल और केवल लड़की की हो सकती है, लड़के की कभी नहीं हो सकती, ऐसा कानून मानता है। अब जो कानून मानेगा उसके ऊपर ही हमें चलना पड़ेगा। हाँ या ना? जब आगे चल के अमेंडमेंट होगी, जबकि जब देखी जाएगी। अभी यही है, अभी हमारे को एग्जाम निकालने पर दिमाग लगाना है, हमें लड़ाई झगड़े नहीं करना। हम पार्लियामेंट में नहीं बैठे, हम मिनिस्टर लोग नहीं है कि हम जब मुद्दे पे आवाज उठाएंगे कि हाय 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 हाय, लड़कों की भी हो सकती है लज्जा भंग, लड़कियों की नहीं, केवल लड़कियों की नहीं हो सकती। तो ऐसा नहीं करना भाई। जब तुम पार्लियामेंट में पहुंचोगे तब अपना हल्ला उठाना, जब जज की चेयर पे बैठे होंगे जब करना जो करेंगे। बट अभी हमारे को ज्यादा इन चीजों पे इन्वॉल्व नहीं होना है। हमें जो कानून कहता है सेंसिबल तरीके से, सिंसियरिटी से एक अच्छा, एक अच्छा स्टूडेंट के बेसिस पे हमें तैयारी करनी है, एग्जाम निकालना है, आंसर्स की क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, आंसर्स निकालने हैं, आंसर राइटिंग करनी है, खत्म बात। इतना ही जीवन है, इतना ही काम करना है, इतना कर जाओगे एक अच्छी पोस्ट, एक अच्छी लाइफ, एक सक्सेसफुल लाइफ जियोगे, बस। बाकी मुद्दों पे जाओगे, डाइवर्ट करोगे अपने आप को, वो तो आधी दुनिया कर ही रही है। तो आप लोग जानते हो हमें सक्सेसफुल की तरफ जाना है या बाकी दुनिया की तरफ जाना है, हमेशा याद रखना है ये चीज को, ठीक है जी। जो लॉजिकल बात हो केवल उस पर मुद्दे उठाना, क्योंकि जज की एक पोस्ट होती है अनबायस्ड। अगर आप जब, जब तक आपको पूछा नहीं जा रहा, जब आप उसमें जाके अपना दिमाग लगाओगे, यानी कि आप बायस्ड हो, आप बायस्ड हो। जज कभी भी बायस्ड नहीं होता है। जो सामने हो रहा है, जिसके सबूत ज्यादा होंगे, जिसका पलड़ा भारी होगा, उसी के फेवर में हमें जवाब अपना देना पड़ता है एज अ जज के रूप में, ठीक है। चलो इसके बारे में आगे बातें बताऊंगा। चलो तो ये समझ में आ गया। तो यहाँ पे क्या समझ में आया कि एक्यूज है वो कोई भी हो सकता है, कोई भी व्यक्ति, लड़का हो या लड़की हो, असॉल्ट अगर करते हैं, क्रिमिनल फोर्स अगर करते हैं किसी महिला के ऊपर, किस इंटेंशन के साथ में, मैंने आपको क्या बताया था, एलिमेंट ऑफ क्राइम क्या होते हैं, actus reus plus mens rea. Actus reus तो समझ में आ गया कि इन्होंने असॉल्ट करा या इन्होंने क्रिमिनल फोर्स करा। अब दिमाग में क्या चल रहा है ये भी तो मैटर करता है ना। तो इस इंटेंशन के साथ में कि मैं जो है ना महिला की आउटरीच करूंगा, लज्जा को भंग करूंगा, या मेरी नॉलेज में है कि मेरे ऐसे क्रिमिनल फोर्स करने से, मेरे ऐसे असॉल्ट करने से लड़की की क्या हो सकती है, लज्जा भंग हो सकती है, आउटरेज हर मॉडेस्टी हो सकती है। तो ऐसे केस में क्या करोगे तुम? इसमें पनिशमेंट कितनी है पता है? इसमें पनिशमेंट है एक साल से, सबसे पहली बार अगर तुम पकड़े गए एक साल, दोबारा पकड़े गए तो सीधा बेटा पांच साल है, फाइन तो लगेगा ही लगेगा, मतलब तुम जेल तो जाओगे ही जाओगे, साथ में फाइन भी तुम्हारे पर हंड्रेड परसेंट लगेगा लगेगा, ठीक है। अब वो देखा जाएगा तुम कितनी कौन कितनी बार पकड़े गए हो। पहली बार पकड़े गए हो एक साल, दूसरी बार पकड़े गए हो तो दूसरी बार पकड़े गए हो तो इस केस में क्या माना जाएगा अपना आ, पांच साल। अभी आ, एक एक कैंडिडेट ने अपना क्वेश्चन पूछा है कि सर अगर पुलिस पीटती रहे हमें तो क्या हम चुप रहें, क्या हम कुछ ना बोलें? देखो भाई, ऐसे केस में अगर आपने सेक्शन नंबर ipc का हंड्रेड पढ़ा है, ठीक है, सेक्शन नंबर हंड्रेड पढ़ा है आईपीसी का, अगर आपने सेक्शन नंबर 99 पढ़ा है आईपीसी का, ये सेक्शन आप पढ़ना जरूर, आपको अपना जवाब मिल जाएगा। ये सेक्शन दो इकलौते सेक्शन है कि अगर पुलिस वाला मुझे मार रहा है, मार रहा है, मैं चुप पागलों की तरह चुपचाप खड़ा रहूँगा क्या? मेरे पास भी अधिकार है, मैं भी पुलिस वाले को मार सकता हूँ। ये बात, ये अधिकार कानून के अंदर आपको section nine hundred read with section 99 देता है। खत्म बात, आंसर मिल गया आपको। कृष्णा यादव जी, आपको अपना जवाब इन दो सेक्शंस में मिल जाएगा। इतनी बात है। यहाँ पे बात करी हुई है 353 में कि भाई बेवजह तुम कर रहे हो यार पुलिस को छेड़खानी, पुलिस अपने रास्ते से जा रही है, तुम बीच में आ गए, पानी डाल गया या उनका गाड़ी तोड़ दिया, कुछ कर दिया, तब तो पुलिस वाले कुछ करेंगे तो थ्री फिफ्टी थ्री लगाएँगे ना फिर आपके ऊपर, खत्म बात। लेकिन आपको पुलिस बेवजह मारे जाए फिर आप भी मारो, कोई दिक्कत नहीं है। आप सेक्शन नंबर हंड्रेड का राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का डिफेंस ले लेना, सीधी बात, नो बकवास। चलो मुद्दे पे आते हैं। तो सबको समझ में आ गया 354। अब 354 ए पढ़ लेते हैं, ये भी एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, सेक्सुअल हैरेसमेंट। ठीक है, सेक्सुअल हैरेसमेंट, सेक्सुअल हैरेसमेंट क्या होता है? सेक्सुअल हैरेसमेंट जो है ना, याद रखिएगा 354 से लेके 354 डी तक हमेशा और हमेशा विक्टिम कौन होगी? वो लड़की होगी। विक्टिम कौन होगी? वो हमेशा और हमेशा लड़की होगी। यह चीज का हमेशा गौर करना। अब, अब थोड़ा सा हम आगे का अपना एक बात बता रहा हूं। अभी हमने क्या पढ़ा था 354 में जो एक्यूज होता है वो लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है। ठीक है, यानी कि लज्जा भंग जो है किसी महिला की एक लड़का भी कर सकता है, एक लड़की भी कर सकती है। लेकिन सेक्सुअल हैरेसमेंट के अंदर याद रखना जो लज, जो सेक्सुअल हैरेसमेंट का अपराध है वो केवल और केवल लड़की के ऊपर होता है। ठीक है, वो केवल और केवल लड़की के ऊपर होता है और आ, उसको करता कौन है? हमेशा और हमेशा लड़का करता है। ये छोटे छोटे डिफरेंस है जो आप याद कर लोगे तो आप आ, अपने जो साथी लोग हैं उनसे बहुत आगे चले जाओगे, याद रखना। मैंने क्या बोला, सेक्सुअल हैरेसमेंट के लिए हाँ जो हमेशा विक्टिम होगी वो लड़की होगी और जो एक्यूज होगा हमेशा और हमेशा मेल पर्सन होगा, आदमी होगा। बात खत्म हो जाती है। क्लियर है मेरी बात? इसमें बोला रखा है देखो अ मैन, तो यहाँ पे एक्यूज तो पहले मैन को बना दिया भाई, आदमी को एक्यूज बना दिया इन्होंने। ठीक है, पहली बात तो एक बात क्लियर हो गई कि अगर एक आदमी किसी लड़की के साथ में फिजिकल कॉन्टैक्ट बनाने की कोशिश करता है, ठीक है, या अगर कोई आदमी डिमांड करता है सेक्सुअल फेवर के लिए, ठीक है, जैसे कोई जॉब पे जा रहे हो या कोई प्रमोशन के लिए जा रहे हो, तो अगर आपका बॉस ये बोलता है, ठीक है, डिमांड करता है, रिक्वेस्ट करता है, तो ऐसे केस में बॉस के ऊपर, उस आदमी के ऊपर सेक्शन 354 ए का अपराध बनता है, याद रखिएगा। या अगर कोई पोर्नोग्राफी शो करता है बिना महिला की कंसेंट के बगैर, ठीक है, या विल के बगैर, ठीक है, या कोई सेक्सुअल कलर्ड रिमार्क्स बोलता है, उल्टी सीधी बातें बोलता है कोई आदमी किसी महिला के ऊपर, ठीक है, जो सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स के लिए मतलब बहुत बेहुदे होते हैं, तो ऐसे केस में भी उस आदमी के ऊपर क्या हो सकता है, सेक्शन नंबर 354 ए का अपराध बनेगा, सेक्शन नंबर 354 ए का अपराध बनेगा, खत्म बात।
ये हमारा सेक्सुअल हैरेसमेंट। ठीक है, क्लियर है मेरी बात? इसके अंदर सजा बता रखी है कि अभी हमने क्या पढ़ा, one two three four, physical contact, demand करना, या अगर कोई अपना पोर्नोग्राफी शो करना, या फिर सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स करना, तब जाके सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है। याद रखना, याद रखना, याद रखना, केवल ये चार पॉइंट होंगे तो ही सेक्सुअल हैरेसमेंट बनेगा, और इन चार पॉइंट के अलावा पांचवा पॉइंट नहीं आ सकता है, नहीं आ सकता है, नहीं आ सकता है। ठीक है, सबको ये बात क्लियर हो गई कि अगर कोई व्यक्ति फिजिकल कॉन्टैक्ट बनाता है, सेक्सुअल फेवर की डिमांड करता है, रिक्वेस्ट करता है, पोर्नोग्राफी शो करता है, या सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स करता है, तब जाके सेक्सुअल हैरेसमेंट बनेगा। इसके अलावा और कोई मुद्दा नहीं है। बस दिमाग में एक बात को क्लियर रखना। अब यहां पे क्या बोला है कि यहां पे बोला है one two three, one two three, कि अगर कोई फिजिकल कॉन्टैक्ट, डिमांड या पोर्नोग्राफी शो करता है तो उसको हम कितनी सजा देंगे, तीन सालों की सजा देंगे। पहली बात क्लियर है। और अगर कोई ये सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स करता है, ठीक है, अगर कोई सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स करता है तो उसको एक साल की सजा देंगे, या बंदे को फाइन पे भी छोड़ देंगे, या दोनों दे देंगे। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, मैं साइड हो जाता हूं जिससे कि आपको क्लियर उससे दिखाई देगा। तो अब हमने क्या करा कि पहले वाले तीन पॉइंट जो थे, फिजिकल कॉन्टैक्ट, डिमांड, पोर्नोग्राफी, उसके लिए तीन साल, और अगर कोई सेक्सुअली कलर रिमार्क है उसके लिए एक साल, और उसके लिए बेचारे को हम फाइन पे भी छोड़ देंगे, लेकिन और तीन साल में भी फाइन पे छोड़ देंगे, लिखा हुआ है थ्री इयर्स और फाइन। तो ये भी बढ़िया बात है कि अगर कोई हुआ छोटा मोटा मामला तो उस केस में फाइन लगा के भी छोड़ा जा सकता है। यहां तक सबको क्लियर है? ठीक है, ये भी बात मुझे क्लियर हो गई। अब यहाँ पे ना एक, एक आधा केस लॉ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपके दिमाग में क्लैरिटी रहेगी। एक तो बहुत पॉपुलर केस है, एक तो बहुत पॉपुलर केस है जो मैं आपको केस बता देता हूँ, सेक्शन 354 ए का, सेक्शन 354 ए का एक है हमारा, स्पेलिंग देख लेता हूँ, हाँ, रूपम, रूपम देओल बजाज है, ठीक है, रूपम देओल बजाज वर्सेस केपीएस गिल। तो ये अपना आ, केस है, इंपॉर्टेंट केस है। ये हमारा 1995 सुप्रीम कोर्ट का केस है, ठीक है, 1995 ये सुप्रीम कोर्ट का केस है। तो इस केस में क्या हुआ था, वही दोनों अपने बड़े बड़े ऑफिसर थे भाई, ias ऑफिसर थे और एक आईपीएस ऑफिसर था, ठीक है, एक पार्टी में थे। तो उसमें जो ये गिल साहब थे ये अपना ड्रिंक कर रहे थे, और ड्रिंक करते हुए इन्होंने रूपम देओल बजाज जी को मतलब एक बैड टच करा होगा, ठीक है, जिससे कि रूपम देओल बजाज को अपना पसंद नहीं आया। उन्होंने सेक्शन नंबर 354 ए का अपना 354 का अपना चार्ज लगाया, ठीक है, 354 का अपना चार्ज लगाया। अब ऐसे केस में सुप्रीम कोर्ट ने केपीएस गिल को अपना क्या कर दिया, आईपीएस ऑफिसर को क्या कर दिया, कन्विक्ट कर दिया, कन्विक्ट कर दिया। समझ में आई मेरी बात या नहीं आई? हालाँकि जो आ, आपको पता है सेक्शन नंबर 95 क्या होता है? कोई बच्चा जानता है सेक्शन नंबर 95 क्या होता है? Anybody know what do you mean by section number 95? Section number 95 का क्या मतलब होता है? ट्रिपल एक्ट, ट्रिपल एक्ट, ठीक है। सेक्शन नंबर 99, 95 का मतलब होता है ट्रिपल एक्ट। ट्रिपल एक्ट मतलब अगर मैं बस स्टैंड, बस के अंदर हूं, बस के अंदर भीड़ भड़क्का होता है भाई, ठीक है, बस के अंदर भीड़ होती है। अब अगर बस ने ब्रेक मारा तो मेरा, मैं आगे चल के किसी को धक्का मारूँगा, मतलब मैं नहीं मारूँगा, वो ऑटोमेटिक लगेगा धक्का, हाँ है ना। तो यार सामने वाले बंदे को क्रिमिनल फोर्स मैंने किया, उसके मोशन में चेंज किया, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या मेरे पर three fifty four, three fifty two का चार्ज बन सकता है? नहीं बन सकता। बन तो सकता है, बट पहले आप जाओगे कोर्ट में कंप्लेंट लगाओगे, उसके बाद कोर्ट में हियरिंग चढ़ेगी, फिर पार्टी जाएगी, फिर मैं जाऊँगा, कभी मैं नहीं आ रहा कभी, तो ये छोटा सा मुद्दा है और इतना बड़ा हम प्रोसीजर फॉलो करेंगे, तो इसीलिए इतना बड़ा प्रोसीजर फॉलो करने की जरूरत नहीं है। छोटे मोटे ये तो मुद्दे हैं, तो इसमें इतने बड़े कोई आपको केस में दर्ज होते नहीं है। तो ऐसे केस में सेक्शन नंबर 95 ने बोल दिया है ये छोटे मोटे मुद्दे को कोर्ट नहीं सुनेगा, पुलिस वाले कोई केस दर्ज नहीं करेंगे, इसको ट्रिपल एक्ट बोला जाता है। ऐसे केपीएस गिल ने बोला कि यार सुप्रीम कोर्ट साहब मैंने बस टच ही तो करा था यार, ये तो छोटा मोटा एक्ट है, ट्रिपल एक्ट है ये तो, मेरे को बाइज्जत बरी कर दो यार, छोटा मोटा एक्ट है तो सेक्शन नंबर 95 के तहत मैं तो बस टच ही तो करा था यार, इसमें क्या हो गया। तो ऐसे केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला नो, आपने जो टच करा था वो बैड टच था, तो इसी वजह से बैड टच करना भी अपने आप में लड़की को पता लग जाता है कि या ये गुड टच है या बैड टच है, जो मैंने अपने क्लास स्टार्टिंग में बताया था आपको, ये चीज के ऊपर गौर करिएगा। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो ये सेक्शन नंबर 95 का केपीएस गिल ने अपना डिफेंस लेने की कोशिश करी थी, इसको भी रिजेक्ट कर दिया था और 354 के अंदर कन्विक्ट कर दिया था। सबको क्लियर होगा ये बात, ठीक है। एक और केस है, ये भी एक मिलता जुलता केस है, एक और केस आपको देखना हो तो मैंने आपके लिए ढूंढ के रखा हुआ है, ठीक है। SPS Rathore versus CBI and others. SPS Rathore versus CBI and others 2016 supreme court. यहाँ पे क्या था कि एक बंदा था, वही आईपीएस ऑफिसर था, ठीक है, राठौर जो है वो आईपीएस ऑफिसर थे और टेप ये टेनिस खेलने जाते थे, वहाँ पे एक लड़की थी, तो इन्होंने एक लड़की के साथ में कुछ इनअप्रोप्रिएटली टच वच करा होगा और या कुछ और भी करा होगा, रेप का अपराध नहीं, शायद कुछ और। तो ऐसे केस के अंदर आ, उस लड़की ने अपना सुसाइड कमिट कर लिया। तो ऐसे केस में फिर फाइनली कोर्ट ने एसपीएस राठौर को, आईपीएस जो ऑफिसर थे, इनको किसमें अपराध में कन्विक्ट कर दिया, सेक्शन नंबर 354 के अंदर।
क्लियर है मेरी बात? ये भी एक केस है जो हमें पढ़ना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे भी आप एक चीज याद रख लेना, एक और केस है state of Punjab versus Major Singh, ये हमारा है 1967, लास्ट वाला केस 2016 का था, ठीक है। तो इसमें भी यही था कि एक छोटी महिला थी, तो मेजर सिंह ने क्या करा था, मतलब छोटी महिला क्या सात साढ़े सात महीने की एक बच्ची थी, तो उसके आ, आ, एक ना साढ़े सात महीने की महिला की बच्ची थी, छोटी सी, साढ़े सात मंथ की एक बच्ची थी। तो मेजर सिंह ने इनके प्राइवेट पार्ट्स को टच कर रहा था, ठीक है। साढ़े सात मंथ की एक बच्ची थी, मेजर सिंह ने प्राइवेट पार्ट्स की उस बच्ची के टच कर रहा था, ठीक है। तो ऐसे केस में तो कोर्ट में मुद्दा गया। अब मेजर सिंह ने बोला जज साहब ये तो छोटी सी बच्ची है, तो इसमें तो कोई महिला की मॉडेस्टी हुई है, तो ये हुई है वो हुई है। तो मेजर सिंह पे सेक्शन 354 का चार्ज लगा हुआ था। तो मेजर सिंह ने बोला जज साहब ये तो छोटी सी बच्ची है, तो ऐसे केस में उसकी कैसे महिला लज्जा की भंग हो गई है, ये तो कोई अपराध नहीं बनता। ऐसे केस में कोर्ट ने बोला कि भाई बेटे को देखो, सेक्शन नंबर 10 वुमेन का मतलब क्या है, वुमेन का मतलब है ऑफ एनी एज। अब भले वो आ, एक दिन की भी कोई बच्ची होगी ना, उसके ऊपर भी अगर आप कुछ ऐसा करते हो तो three criminal force type, force type, assault type, तो 354 का चार्ज तब भी बनेगा, उस बच्ची की भी लज्जा भंग मानी जाएगी। और मेजर सिंह को सेक्शन नंबर 354 के तहत कन्विक्ट कर दिया गया था। सबको ये चीज समझ में आ गई? सभी लोगों को ये चीज समझ में आ गई ना? तो ये केस लॉस थे। अब आखिरी आगे की चीज हम समझ लेते हैं, आगे की चीज हम समझ लेते हैं, ठीक है। कभी कभी ना बैक हैंड पे बंद हो जाता है, अभी चालू हो जाएगा, अभी चालू हो जाएगा, अभी चालू हो जाएगा, अभी चालू हो जाएगा, ठीक है। अब सेक्शन नंबर 354 बी पढ़ लेते हैं, वो भी सेम बात कहता है, मैं आपको बता देता हूँ। ये अब हमारा काम जो मेजर वाला था वो हो चुका है, अब हम जल्दी जल्दी समझेंगे। यहाँ पे हमेशा याद रखना, डिसरोब, डिसरोब मतलब अगर आप, अगर कोई भी आदमी, अगर कोई भी आदमी किसी महिला को असॉल्ट करता है, किसी महिला के ऊपर क्रिमिनल फोर्स करता है, ठीक है, या महिला को अबेट करता है, उकसाता है, क्या इंटेंशन के साथ में कि वो अपने आप को क्या करे, डिसरोब करे। डिसरोब मतलब अनड्रेस करे, ठीक है, जैसे कि अगर किसी आदमी ने किसी महिला का दुपट्टा खींचा, खींचने की कोशिश करी, तो ये भी क्या माना जाएगा, डिसरोब में माना जाएगा। या ठीक है, या महिला को मजबूर करा, ठीक है, महिला को मजबूर करा अपना डिसरोब करने के लिए, तो ऐसे केस में ये कौन सा अपराध माना जाएगा, 354 बी का अपराध माना जाएगा, जिसमें सात सालों तक की सजा है और फाइन पे नहीं छोड़ा जाएगा, एंड फाइन लगेगा, एंड फाइन। बेटा तुम सात साल तक के लिए तो जाओगे जाओगे, साथ में तुम्हारे पे फाइन लगेगा। यही अगर मैं सेक्सुअल हेरासमेंट की बात करूं, वहां पे हमारे को सजा देके भी, फाइन देके भी छोड़ा जा सकता था, ठीक है, कि अगर कोई फिजिकल कॉन्टैक्ट या डिमांड या रिक्वेस्ट करता है या पोर्नोग्राफी शो करता है, तो वहां पे कितनी सजा थी, तीन साल और फाइन था, ठीक है। और अगर फोर्थ पॉइंट में हमने क्या पढ़ा था, सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स में एक साल थी और फाइन था, लेकिन यहां पे क्या है, सीधा सात साल एंड फाइन है कि तुम फाइन पे नहीं छोड़े जाओगे बेटा, पूरा जेल में जाओगे, चक्की पीसिंग करोगे पहले, ठीक है। चलो ये भी बात मुझे क्लियर हो जाती है। अब आता है हमारा वॉयरिज्म। ये वॉयरिज्म का मतलब क्या होता है, देखो वॉयरिज्म का मतलब होता है कि अगर कोई भी लड़की, महिला अपने प्राइवेट स्पेस में है, कि अपने चेंजिंग रूम में है, अपने वॉशरूम में है, अपने घर के अंदर है, या कोई कमरे में है, या कहीं पे भी है, और उस केस में अगर कोई आदमी उस महिला की क्या करता है, फोटो को कैप्चर करता है, वीडियो को रिकॉर्ड करता है, तो ऐसे केस में कौन सा अपराध माना जाएगा, वॉयरिज्म का माना जाएगा। खत्म बात। इसमें भी सजा कितनी है, सात सालों की है, एंड फाइन है कि अगर कोई आदमी है तो वो ऐसी हरकतें कर रहा है तो उसको सात साल की सजा के लिए हम डालेंगे और फाइन है, और सॉरी एंड फाइन है, एंड फाइन, ठीक है, क्लियर हो गया। तो इसमें मैं बता देता हूं, कैप्चर करना, वॉच करना इमेज को महिला की, अगर कोई महिला एंगेज है अपने प्राइवेट एक्ट के अंदर स्पेस में, कि अब जैसे हम मॉल्स वगैरह में जाते हैं, शोरूम्स होते हैं, वहां पे हम अपना चेंजिंग रूम में कपड़े चेंज कर रहे होते हैं, ट्राई कर रहे होते हैं, वहां पे अगर कोई कैमरा लगाया हुआ होता है या कहीं पे भी कुछ भी तरीके से वॉच करना, कैप्चर करना, ठीक है, वॉच करना अपने आप में क्या आ जाता है, वीडियो के अंदर आ जाता है, ठीक है, वॉच करना अपना वीडियो में आ जाता है, याद रखना। वॉच करना, कैप्चर करना फोटोज को, तो ऐसे केस में उस आदमी के ऊपर, ठीक है, उस आदमी के ऊपर, यहाँ पे मैंने क्या वर्ड यूज करा है, यहाँ पे हमेशा बताया मैंने 354 ए हो, बी हो, सी हो, डी हो, वहां पे हमेशा एक्यूज कौन होगा, मेन, और विक्टिम कौन होगी, फीमेल। लेकिन 354 की बात करूं, वहां पे हमेशा और हमेशा विक्टिम कौन होगी, वो फीमेल, और एक्यूज कौन होगा, वो मैन भी हो सकता है और लड़की भी हो सकती है, आदमी भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है। क्लियर है सबको? कंफ्यूजन होनी नहीं चाहिए। जितनी जार जितनी ज्यादा बार पढ़ोगे उतनी ज्यादा बार ये चीजें याद होंगी, ठीक है, ठीक है जी। ये वही बता रखा है, प्राइवेट स्पेस का मतलब क्या होता है, प्राइवेट एक्ट का मतलब कुछ भी चेंज करना, कपड़े, वॉशरूम में होना, नहाना, कुछ भी करना, ठीक है, ये वही चीज होती है।
ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, एक छोटा सा क्वेश्चन है मेरा आप लोगों से कि अगर मान लेते हैं कि कोई महिला जो है वो अपना प्राइवेट, अ, स्पेस में है, उसके साथ में एक आदमी भी है, मेल पर्सन भी है, और लड़की ने कंसेंट दे दी कि चलो तुम मेरी फोटो खींच लो या मेरी वीडियो कैप्चर कर लो, तो वो कर लेता है। अब ऐसे केस में वो व्यक्ति उस फोटो को या वीडियो का इस्तेमाल करता है किसी थर्ड व्यक्ति को सेंड करने के लिए, तो क्या तब सेक्शन नंबर 354 सी का चार्ज बन सकता है? ये मेरा क्वेश्चन है आप लोगों से। सबको क्वेश्चन समझ में आया कि अगर कोई भी महिला किसी, अ, मेल पर्सन के साथ में अपना प्राइवेट स्पेस में, उस केस में महिला ने कंसेंट दे दी है अपनी कि आप मेरी वीडियो कैप्चर कर सकते हो, फोटो कैप्चर कर सकते हो, लेकिन उस वीडियो को या उस फोटो का इस्तेमाल उस वो जो आदमी है वो किसी थर्ड पर्सन को सेंड करने के लिए करता है या कर देता है, ऐसे केस में जो महिला है, आ, वो क्या उस आदमी के ऊपर सेक्शन 354 सी का चार्ज बना सकती है? द आंसर इज यस। इसका जवाब एक्सप्लेनेशन नंबर 2 में दिया जाएगा, ठीक है। इसका आंसर हमारे को एक्सप्लेनेशन नंबर, अ, 2 में मिलेगा। यहाँ पे अगर आप पढ़ोगे, यहाँ पे क्या लिखा है कि भाई अगर विक्टिम जो है वो कंसेंट दे देती है कि आप कैप्चर कर लो मेरी इमेजेस, ठीक है, but not to their dispensation of third person, ये कंसेंट थर्ड पर्सन को सेंड करने के लिए नहीं दी गई है, ठीक है। थर्ड पर्सन को अगर तुम करते हो तो बेटा 354 सी का चार्ज बनेगा, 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 हर हाल में बनेगा, बनेगा, बनेगा। यहां तक क्लियर है सबको? ये चीज को हमेशा याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम आखिरी सेक्शन की तरफ, हम आखिरी सेक्शन की तरफ अपना बढ़ते हैं। स्टॉकिंग। स्टॉकिंग का मतलब होता है कि भाई अगर कोई भी आदमी किसी लड़की का पीछा करता है, लड़की ने बोल दिया एक बारी I am not interested, don't talk to me, don't follow me, don't message me, तो ये अपने आप में फिर आदमी जो है दोबारा उस लड़की का पीछा करता है, मैसेज करता है, स्टॉक करता है, फॉलो करता है, प्रोफाइल पे विजिट करता रहता है, देखता रहता है, तो अपने आप में क्या अपराध है? स्टॉकिंग का। खत्म। ये कौन सा अपराध है अपना? स्टॉकिंग का। खत्म बात। तो इसको हम पढ़ लेते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा है, अगर कोई भी आदमी क्या करता है, फॉलो करता है किसी महिला को, एंड, एंड वर्ड यूज कर, देखो अगर मैं अपना ऑफिस से निकला, मैं अपने घर जा रहा हूं, अब घर जाते हुए एक लड़की मेरे आगे है, उस लड़की को भी उसी डायरेक्शन में जाना है, मुझे भी उसी डायरेक्शन में जाना है, ठीक है, तो क्या मैं लड़की को फॉलो कर रहा हूं? नहीं भाई, मैं तो अपने घर जा रहा हूं, तो मैं जा रहा हूं, जा रहा हूं, जा रहा हूं, लड़की भी मेरे आगे ही है, उसका भी सेम रास्ता है, वो भी जा रही है, जा रही है, जा रही है। अब लड़की ने देखा यार ये तो मेरे, मेरे पीछे पीछे आए जा रहा है, मेरे पीछे पीछे ही आए जा रहा है। तो क्वेश्चन ये है कि क्या मैंने स्टॉकिंग का अपराध करा है? द आंसर इज नो। क्यों? क्योंकि यहां पे क्या वर्ड यूज करा है कि अगर कोई भी आदमी किसी महिला का क्या करता है, फॉलो करता है, एंड एंड वर्ड यूज करा यहाँ पे, एंड एंड कॉन्टैक्ट बनाने की कोशिश करता है। समझ में आई मेरी बात? कॉन्टैक्ट बनाना जरूरी है, केवल फॉलो करना किसी लड़की को अपने आप में स्टॉकिंग का अपराध नहीं है। फॉलो करने के साथ साथ लड़की को कॉन्टैक्ट बनाना जरूरी है। मतलब अरे मतलब अपराध को समझाने के लिए मैं बोल रहा हूँ, कहीं तुम सोचो कि सर ये तो बढ़िया शिक्षा दे रहे हो आप, मजा आ गया सुन के। लड़कों के लिए बोल रहा हूं मैं कि सर कॉन्टैक्ट बनाने के, फॉलो करने के साथ साथ कॉन्टैक्ट बनाना भी जरूरी है, सर बहुत बढ़िया है। तो ऐसी बात नहीं बोल रहा मैं, ठीक है, तुम लोग शैतानीबाजी मत करना कि सर ने हमारे को कहा था कि फॉलो करने के साथ साथ कॉन्टैक्ट बनाना भी जरूरी है। नहीं भाई, मैं स्टॉकिंग का अपराध बता रहा हूं तुम्हें, ठीक है, समझ में आ रही है मेरी बात? तो लड़के लोग मेरी बात को नेगेटिवली मत सोचना, ठीक है। चलो, तो अगर कोई भी आदमी किसी महिला को फॉलो करके साथ साथ अगर कॉन्टैक्ट बनाता है तब जाके ये स्टॉकिंग अपराध बनेगा, तब जाके ये स्टॉकिंग का अपराध अपने आप में बनेगा बनेगा बनेगा। मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? या फिर अटेम्प्ट भी करता है, ठीक है, अटेम्प्ट भी करता है, उस केस में अगर महिला ने क्लियरली बोल दिया कि I am not interested, I am disinterested, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं तुमसे बात करने के लिए, तुम्हारे को रिप्लाई बैक करने के लिए, तुम्हारे को फॉलो बैक करने के लिए या तुम्हारे साथ मिलने के लिए, कुछ भी एक्स वाई जेड, तो ऐसे केस में फिर भी जो आदमी है वो महिला को फॉलो करता रहता है, आदमी जो है वो महिला को क्या करता रहता है, कॉन्टैक्ट बनाता रहता है, तो तब ये क्या माना जाएगा, स्टॉकिंग। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति ने, आदमी ने इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे कहीं भी एक लड़की को मैसेज करा, हाय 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 हेलो, अब ऐसे केस में लड़की ने बोल दिया sorry I am not interested, फिर भी वो लड़का जो है उस लड़की को क्या करता है, मैसेज भेजता रहता है या मैसेज भेजता रहता है, तो उससे लड़की को दिमागी तौर पे अपना इंजरी होगी नहीं होगी? इंजरी कहां बताया था मैंने आपको? मैंने आपको बताया था क्रिमिनल फोर्स में इंजरी करी जाती है। इंजरी मैंने क्या कहा था, बॉडी की, माइंड की, रेपुटेशन की, प्रॉपर्टी की। तो लड़की को यहाँ पे माइंड की इंजरी हो रही है, माइंड में हार्म हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। तो क्या यहाँ पे क्रिमिनल फोर्स का अपराध होता है? बिल्कुल होता है। और यहाँ पे जो ये लड़का फॉलो करे जा रहा है लड़की को, लड़की के क्लियर मना करने के बाद भी, तो क्या अपने हमें स्टॉकिंग अपराध बनेगा लड़के के ऊपर? बिल्कुल लगेगा। क्रिमिनल फोर्स का भी लगा सकते हैं, अगर वकील अच्छा होगा तो क्रिमिनल फोर्स का भी लग जाएगा। एम आई क्लियर? तो लड़के के ऊपर दो चार्ज लगेंगे, 354 डी का और 352 का। क्लियर है? चलो, और यहाँ पे वर्ड क्या यूज करा है कि अगर लड़की ने मना कर दिया क्लियरली और लड़का जो है repeatedly repeatedly hi hello message करता रहता है, या लड़की का पीछा करता रहता है, ठीक है, या लड़की ऑफिस से जा रही है तब उसका पीछा करता रहता है, इट्स क्लियर क्लियर अपराध of stalking, it is clear अपराध ऑफ स्टॉकिंग। या फिर अगर लड़की को मॉनिटर करते रहते हो, मॉनिटर मैंने आपको कहा उनकी प्रोफाइल को देखना, प्रोफाइल को देखना बार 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 बार, ठीक है, इंटरनेट का इस्तेमाल करके ईमेल या any other form electronic, WhatsApp हो गया, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया। मॉनिटर का मतलब ये भी है कि आप मैसेज करते रह रहे हो लड़की को, मैसेज करना भी अपने आप में मॉनिटर करना ही होता है, ठीक है। तो ऐसे केस में बेटा आपके ऊपर कौन सा चार्ज लगेगा? स्टॉकिंग का चार्ज लगेगा। यहाँ पे क्लियर हो गई, तो यहाँ पे स्टॉकिंग का अपराध हो गया। अब एक मुद्दे की बात यहाँ पे याद रखना, जो आधे से ज्यादा दुनिया गलत करती है, कि यहाँ पे ना प्रोवाइसो दे रखा है कि हर चीज स्टॉकिंग होती है। भाई देखो सीधी बात है, इंटेंशन गलत है तो हर चीज स्टॉकिंग है। लेकिन अगर आप सच्चे व्यक्ति हो, जैसे कि मैं था, मैंने क्या बोला कि मैं अपने घर जा रहा हूं और मेरे आगे लड़की भी अपने घर जा रही है, मेरा काम है भाई मेरा उस रास्ते पे जाना, इत्तेफाक से लड़की भी उस रास्ते से घर जा रही है, तो क्या मैं लड़की को स्टॉक कर रहा हूं? नहीं भाई, मैं तो अपने रास्ते से जा रहा हूं, मैंने तो कॉन्टैक्ट बनाने की कोशिश नहीं करी, ना ही मैंने कॉन्टैक्ट बनाया, मैं तो बस फॉलो करा। अगर मान रहे हो तो, तो अपने आप में फॉलो करना किसी लड़की को स्टॉकिंग होता है? नहीं, जब तक वहां पे कॉन्टैक्ट ना हो, जब तक वहां पे कॉन्टैक्ट ना हो तब तक बेटा कोई स्टॉकिंग नहीं है, ठीक है। चलो तो यहां पे क्या है देखो, अगर एक आदमी, अगर एक आदमी है, उसे लगता है ये महिला अपराध करके जा रही है भाई, अपराध, महिला जो है चोरी करके भाग रही है, तो जब कोई आदमी उस लड़की औरत का पीछा करेगा तो यार वो स्टॉकिंग होगी क्या? ये बताओ। एक महिला जो है कोई दुकान में से चोरी करके भागी है और एक आदमी जो है महिला को पकड़ने के लिए बोल रहा है चोर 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 चोर, महिला रुको रुको रुको, तो और वो पीछा कर रहा है, तो पहली बात आदमी ने फॉलो करा महिला को, हाँ। आदमी ने कांटेक्ट बनाने की कोशिश करी महिला से, हाँ। अब लड़की जाए, वो, वो औरत जाए, बोले इस आदमी ने तो भैया मेरे ऊपर स्टॉकिंग करी है, क्यों? मेरे को ये फॉलो कर रहा था, मेरे को ये जो है कांटेक्ट बनाने की मेरे साथ कोशिश करना था, इसको जेल में डाला जाए। यार ये कहाँ का कानून है? तो ऐसे केस में इसीलिए ये फर्स्ट एक्सेप्शन बना रखी है, इसीलिए फर्स्ट एक्सेप्शन बना रखी है कि भाई ऐसे केस में लड़की जो है अपराध ना करे या लड़की जो अपराध करके भाग रही है उसको डिटेक्ट करने के लिए अगर कोई भी आदमी के ऊपर स्टॉकिंग का चार्ज लगा होता है, लेकिन उसकी, वो आदमी जो है उस लड़की को प्रिवेंट करने के लिए कि वो अपराध ना करे या उसको डिटेक्ट करने के लिए अगर महिला का पीछा करता है, महिला को फॉलो करता है, महिला को कॉन्टेक्ट बनाने की कोशिश करता है, स्टॉकिंग नहीं है भाई ये, सीधी सी बात है, कॉमन सेंस की बात है ये तो। हाँ या ना? कौन कौन लोग मेरी बात से एग्री करेंगे? एग्री करोगे ना? चलो। या फिर अगर पुलिस वाले पीछा कर रहे हैं, ठीक है, या फिर अगर पुलिस वाले पीछा कर रहे हैं भाई लड़की को पकड़ने वकड़ने के लिए, तो वो भी अपना स्टॉकिंग नहीं हुआ। तीसरे पॉइंट में मेरा वाला एग्जाम्पल है, तीसरे पॉइंट में मेरा वाला एग्जाम्पल है क्या भाई, मैं जो है किसी लड़की को फॉलो नहीं कर रहा था, मैं किसी लड़की को फॉलो नहीं कर रहा था, मेरा जो वो कंडक्ट था वो क्या था, रीजनेबल था, जस्टिफाइड था। तो अगर लड़की ने कोई स्टॉकिंग का चार्ज लगा दिया, अगर कोर्ट में मैंने प्रूव कर दिया जज साहब my conduct was reasonable, my conduct was justified, तो ऐसे केस में कोर्ट कहेगा कोई बात नहीं, बढ़िया है, हम आपको बाइज्जत बरी करते हैं, खत्म बात। क्लियर है मेरी बात या नहीं है?
अब क्लॉज टू में हमारे को पनिशमेंट बता रखी है, इसमें बोला है कि भाई तुम पहले तो जाओगे तीन साल के लिए, साथ में फाइन भी लगेगा। तो स्टॉकिंग करने पे याद रखिएगा तीन साल एंड फाइन है। स्टॉकिंग करने पे जो चार्ज है वो अपना तीन साल एंड फाइन है। एंड सेकंड बार अगर तुम बेटा पकड़े गए तो पाँच साल एंड फाइन है। ठीक है, आज की क्लास का हमारा प्रोग्राम खत्म खत्म खत्म। सबको बताओ समझ में आई बात? सभी लोगों को चीजें समझ में आई? ऐसा ना इनमें कोई केस लॉ याद करने का होता नहीं है, तो वरना मैं तो आपको करा देता। मैंने आपको तीन केस कराए हैं सेक्शन नंबर 354 के। एक तो मैंने आपको कराया रूपम देवल बजाज वर्सेस केपीएस गिल का, इंपॉर्टेंट है। एक मैंने कराया SPS Rathore versus CBI and others 2016 का, इंपॉर्टेंट है। एक मैंने कराया state of Punjab versus major Singh का, वो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये 354 के केसेस हमारे को एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनके केवल इलस्ट्रेशंस आते हैं एग्जाम में जो मैं याद रखने होते हैं। याद कैसे होंगे मेरे को? अगर हमने इंग्रेडिएंट्स पढ़ रखे हैं सेक्शन के, खत्म बात। कि हमने 349 में क्या पढ़ा था, 350 में क्या पढ़ा था, 351 में क्या पढ़ा था, 352 में क्या पढ़ा था, 353, 354, 354 ए बी सी डी, खत्म। सभी लोगों को आज की क्लास में मजा आया? ठीक है, फिर चलो हम जो है अगली क्लास में मिलेंगे, अगले सेशन में मिलेंगे, और वो शायद कल होगा परसों होगा यार, वो ना कभी कभी मेरे को बिजी हो जाता हूँ मैं ज़्यादा, इस वजह से मैं आपकी क्लास रेगुलर बेसिस पे नहीं ले पा रहा था, उसके लिए मैं क्षमा क्षमा माँगता हूँ आप लोगों से। और आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट है मेरी कि अगर आप मेरे को लाइव सेशन को मेरा पसंद करते हो, पसंद आया है, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा सेशन को, और शेयर करके लोगों को अवेयर जरूर करेगा। और अगर अपनी बेहतर तैयारी और अच्छे से करना चाहते हो तो smart and legal guidance का आपको एप्लीकेशन मेरा मिल जाएगा, आप वो डाउनलोड करिएगा। और डाउनलोड करने के बाद आपको जो भी बैच पसंद आता हूँ, अभी मैं कुछ टाइम के अंदर अंदर कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का और एक फैमिली लॉ का, जिसमें हिंदू लॉ पूरा कंप्लीट पढ़ाया जाएगा आपको और मुस्लिम लॉ पूरा कंप्लीट पढ़ाया जाएगा, नोट्स मिलेंगे, सारी कहानी चलेंगी, तो वो आपको शुरू होगा। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, वो बैच मेरा भी लॉन्च हो जाएगा, कुछ टाइम में होगा, ठीक है, पाँच सात दिन में अपडेट हो जाएगा, तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और टाइम रहते, सही टाइम पे, मौके पे चौका मारने का टाइम है, तो अपना वो बैच ज्वाइन कर लेना। और एक अच्छा जुडिशियल एग्जाम में मुझे अटेम्प्ट देना है, तो उसकी तैयारी आपकी वहाँ पे सॉलिड तरीके से कराई जाएगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर, आगे हम आगे और बातें करते रहेंगे। तो बाय बाय, टेक केयर, सब लोग अपना ध्यान रखिएगा। Signing off, have a good day all of you.